नमस्कार दोस्तो मैं हूँ चाड़कुर आज मैं बात करने वाला हूँ फ्यूचर रिटेल लिमिटेड के बारे में तो दोस्तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही जादा इंपोर्टेंट रहने वाला है अगर आप इस स्टॉक में अपना निवेश लेके बैठे हुए हो य और आपको मल्टी वैगर रिटरंस कमाने के पूरे-पूरे दोस्तो मोके मिलेगे और अगर हमारी बात जूठी साबित होती भी है तो हम इतने कम लॉस में निकलेंगे कि हमें जवे ज़ादा परेशानी नहीं होगी in short risk to reward ratio आपके ही favor में रहेगा तो दोस्तो वीडियो में आपको ये भी बताने वाला हूँ कि Reliance के दोरा acquire किये जाने के कितने percent chances हैं तो पहले बात करते हैं आज की तो आज आप देख सकते हैं 1.25 रुपे ये आपको down दिखा है लगवग 1.05 परशंट की आपने आज इसमें गिरावट देखी तो दोस्तो आपको पता है कल इसने जो है वो अच्छी खासी rally दिखाई और rally के पीछे कारण साफ था कि इनोंने जो हम दोस्तो last day पे जो payment default होने वाली थी उसकी payment इनोंने कर दी बड़ दोस्तो आने वाले समय में इनको और जादा भी payment करनी है ये नहीं है कि ये last payment थी और आने वाले समय में इनको payment नहीं करनी है और अगर मैं बात करू दोस्तो कि उसके कितने परशंट chances हैं कि ये payment कर देंगे और default नहीं करेंगे तो दोस्तों मैं आपको बता दू 22-40% चांसिस हैं कि ये दोस्तों default ना करें और आप देख सकते हो पीछे कितने बचते हैं 60% के आसपास तो 60% चांसिस हैं कि ये हो सकता है कि default कर दे तो reliance अभी तक इसको acquire क्यों नहीं कर रहा है तो दोस्तों जब कोई चीज गिरती है मैं आपको example देना चाहूँगा मेरे को आज मजबूरी है कि मेरे को यहां से निकलना है बट अगला बंदा तभी मेरे को खरीदेगा जब मैं पूरी तरह मजबूर हो जाओ उसको तो जल्दी है बट वो मेरे गिरावट का वेट कर रहा है कि अगर आज चीज मैं 100 रुपे की बेचना चाहता हूँ तो मुझे वो 90 रुपे की या 80 रुपे की बेचनी पड़े तो reliance इंडस्ट्रीज भी उस चीज का वेट कर रही है मुझे लगता है और आने वाले समय में ये इसको एक्वाइर कर लेगी उसके चांसिस जो हैं वो दोस्तो बहुत ही जादा है और इन्हें करना पड़ेगा अगर ये reliance अगर अपना retail business ग्रो करना चाहती है और इसके चांसिस भी लगवग दोस्तो 60% के असपास ही हैं कि reliance इनको अक्वाइर कर ले और जिस तरह से reliance इंडस्ट्रीज अगरेसिव चल रही है उस तरह से पता हमें चलता है कि बहुत ज़ादा चांसिस हैं कि इसको ये company अक्वाइर कर ले होता है नहीं होता है आप जानते हो कि stock market में ये हमेशा confirm नहीं रहता हम जो है वो possibilities की बात करते हैं और possibility को मैंने आपको बता दिया है कि कितने percent chances है और ये भी मैंने आपको clear कर दिया है कि अगर reliance industries इसको acquire करेगी तो उनको ही ज़ादा profit है तो risk to reward ratio जो हो दोस्तो आपको favor में कैसे लेना है मैं आपको बता दूँ कि current market price में आपको जो हो दोस्तो इस stock में अपना निवेश डालना है और कितना निवेश डालते हैं ये आपके उपर है ये आपका risk taking factor है कि आप कितना risk ले सकते हैं अगर आप लाक रुपया इसमें लगाना चाहते हैं तो मैं आपको सला दूँगा कि आप जो stop loss ले वो 97 का stop loss ले और अगर ये आप stop loss लेते हैं तो दोस्तो risk to reward ratio आपके favor में रहेगा और आपको reward भी बहुत बड़ा मिलेगा और दोस्तो जो loss होगा वो दोस्तो कम ही होगा loss आपको ज़्यादा जहिलना नहीं पड़ेगा जब आपको 500-600 या इससे भी ज़्यादा percent के return चाहिए तो दोस्तो 18-20 percent की गिरावट क्या होती है इतनी सी गिरावट जो है वो कुछी भी नहीं है अगर आप 18,000 खो भी देते हो तो ये कोई बड़ी बात नहीं है लाक रुपे के उपर बट आप सोचिए यहाँ से अगर इसको Reliance Industries acquire कर ले तो आप खुदवा खुद जानते हैं कि ये आपको कम से कम भी अगर छोटे returns भी देगा तो आपका पैसा double करके छोड़ेगा I repeat अगर सबसे कम return भी दियाना तो आपका पैसा double करके छोड़ेगा और आप ये अच्छे से जानते हो जो risk taker हैं वो अच्छे से जानते हैं कि हमें कैसा risk लेना है और हमेशा वो stop loss को follow करते हैं और मैंने आपको stop loss बता दिया है कि आपको 97 का stop loss इसमें लेके चलना है अगर मैं बात करो दोस्तो इसके chart की तो आप ये देख सकते हो लगवग 100 के आसपास आके ये stock रुक रहा है और वहां से ये अच्छे खासी rally दिखा रहा है तो यहां पर मैं आपको बता दूँ कि जो ये stock है वो technically 97 का support ले रहा है और 97 अगर आप लेके चलते हैं तो आपको आने वाले समय में अच्छे खासे profit देखने को मिल सकते हैं और अगर मैं बात करूँ दोस्तों गिरावट की तो गिरावट की भी मैंने आपको बात बता दी है 18,000 कुछ जादा नहीं होता है अगर आप लाक रुपया लगाते हैं और ये भी तो सच बात है कि अगर आप 18,000 खोईंगे वो तो बात आपको समझ आ रही है बट आपको मिलेगा कितना है ये आप सोच नहीं सकते अगर अलोग इंडस्टीस आपको 1600 परशंट के आसपास रिटरंस कमा के दे सकता है तो दोस्तों ये स्टॉक भी आपको कम से कम 100 परशंट के रिटरंस तो कमा के देता है अगर Reliance Industries इसको acquire कर ले और अगर acquire नहीं भी कर पाती है तो दोस्तो हम इस stop loss के साथ इस stock से निकल सकते हैं हाँ sometimes आपके लिए दिक्कते जरूर खड़ी हो सकते हैं जब ये stock lower या फिर upper circuit पे trade करता है इसलिए आपको active trader या फिर investor बनना पड़ेगा और अगर आप active नहीं हो तो फिर तो मैं बिल्कुल सला नहीं दूँगा क्योंकि जब भी stock 5% का lower या अपर circuit लगाता है तो या तो दोस्तो buying खतम हो जाती है या तो selling खतम हो जाती है इसलिए हमें जब भी इसको sell करना होगा 97 के आस पास तो lower circuit लगने के पहले या फिर अपर circuit लगने के पहले ही अपनी game करनी पड़ेगी तो दोस्तो ये सला मैं आपको दे रहा हूँ कि जैसे ही ये lower circuit लगाना शुरू करेगा वैसे ही दोस्तो इसमें आपको selling pressure ही आता हुआ दिखेगा तो इसलिए आपको एक strategy follow करनी है वो है दोस्तो आपको active रहना है और जब आप active रहेंगे तो आपको दोस्तो कम से कम आपको 5 से 15 मिनिट तो मिलेंगे उस stock में loss book करने के इसलिए आप ये strategy जरूर इस्तिमाल करें अगर आप यहां से high reward लेना चाहते हैं तो चलिए आज का trade देखते हैं कि आज कैसा trade उठाया गया है तो दोस्तो मैं NSE की website पर आ चुक हूँ तो previous close आप देख सके 119.25 है opening होती है 119.75 पर high बनाता है दोस्तो 120.45 का low बनाता है 115.40 का adjusted closing की अगर मैं बात करूं तो 117.45 पर दोस्तो इसको adjusted closing मिलती है उसके बात प्रेड़ वोल्यूम की अगर मैं बात करूं तो 66,58,201 shares जोंब वो दोस्तो ट्रेड होते हैं percentage of deliverable quantity to trade की अगर मैं बात करूं तो 43.11% की delivery जोंब दोस्तो उठाया जाती है लगव 28,70,201 shares जोंब दोस्तो delivery पे उठाया जाते हैं अच्छी खासी delivery जो हो दोस्तो उठायी गई है और 52 week low से आप देख सकते हो यह stock अच्छा खासा recover हुआ है और इसने अपका पैसा double किया है बट यह stock अभी भी दोस्तो अच्छे खासे price पे आपको मिल रहा है इसलिए अगर reliance इसको acquire कर लेता है तो दोस्तो यह stock आपको दबा के पैसा कमा के देगा इतना पैसा कमा के देगा कि आप सोच नहीं सकते मुझे लगता है कम से कम यह stock आपको 500 के आसपास मिलेगा आज अगर stock इसको acquire कर ले reliance industries तो वीडियो अच्छी लगे like और subscribe जरूर करें